देखो गाइस, मेरे को रॉयल रंबल भले ही पसंद ना आई हो मेंस वाली, लेकिन क्या ऐसा हो सकता है कि हर हफ्ते मेंस रॉयल रंबल हो और brock lesnar उसमें जीते? I was loving that time भाई। <laughs> मतलब नौ नौ दस दस हजार व्यूज आ रहे थे तो <laughs> मेरे को अच्छा लग रहा था। तो yes, जो मैं चैंपियंस ऑफ the world, मैं हूं 3dxchetan एंड भाई 10 best current gimmicks in WWE हम देखेंगे कि भाई साहब कौन कौन से इस समय बेस्ट करंट Gimmicks है according to internet articles. Of course link description में रहेगा क्योंकि हमें एक दो Gimmicks छोड़ने वाले हैं। एंड लेट्स रिव्यू कि एक्चुअली में अगर हम बेस्ट की रेटिंग्स में उनको रेट करें तो 10 में से हम कितना रेट करेंगे, या फिर एटलीस्ट मैं। और अगर आप डिसएग्री करोगे तो कमेंट्स में लिखकर बताना अपने अकॉर्डिंग कि आप क्यों डिसएग्री कर रहे हो और क्या रेटिंग होगी आपकी। एंड I know कि आप लोग ओटिस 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 लिखने को बेताब हो कि भैया ओटिस का बेस्ट gimmick है, बेस्ट gimmick है। ओटिस का वो gimmick नहीं है, he is actually like that. Anyway शुरुआत करते हैं ऑस्टिन थ्योरी से। और ऑस्टिन थ्योरी का मेरे को लगता है कि लाइक बेस्ट तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन हाँ यूनिक है। और यूनिक इसीलिए because modern era के हिसाब से मॉडर्न बंदों को वो रिप्लिकेट कर रहे हैं कि हाँ भैया सेल्फी ले रहा है बंदा एंड you know young है। एंड I think कि हर एरा का एक ऐसा बंदा होता है जिसको रेप्लिकेट करना चाहिए। और इसीलिए कहीं ना कहीं मुझे लगता है कभी कभी कि ऑस्टिन थ्योरी शायद नेक्स्ट ऑस्टिन भी बन सकता है। I know that is a huge statement but you know what I am saying. Like ज़रूरी नहीं है कि उस टाइप की रेटिंग्स फोड़ेंगे ऑस्टिन थ्योरी जिस तरह से स्टोन कोल्ड ने फोड़ी थी, क्योंकि वो टाइम अलग था टीवी की दुनिया में भी। But like according to star power type thing I think Austin Theory शायद वो चीज़ कर सकते हैं। बट दिक्कत ये होती है जब आप सोशल मीडिया या फिर ऐसे कैरेक्टर में घुसते हो ना, तो आपका सबसे बड़ा कंपटीशन वही बन जाता है जिसको आप रेप्लिकेट कर रहे हो, and that is social media. So एक ऐसा दिन आएगा जब सोशल मीडिया पूरा अगेंस्ट हो जाएगा ऑस्टिन थ्योरी के लिए, तब ऑस्टिन थ्योरी कुछ नहीं कर पाएगा। तो बस उसी से बचते बचते अगर ऑस्टिन थ्योरी चल पाए then definitely ये gimmick बहुत तगड़ा हो जाएगा। बट इस gimmick को अगर मेरे को 10 में से रेट करना होगा, I will rate 5 out of 10, because मेरे को ये नहीं पता कि ये फ्यूचर में कैसा ब्लो अप ब्लो आउट होगा। बट इतना भी है कि हाँ चलो कुछ यूनिक तो देखने को मिल रहा है। इट इज़ not like ज़बरदस्ती कुछ भी बोले जा रहा है कि हाँ भैया मैं इसीलिए अच्छा हूँ, मैं इसीलिए बुरा हूँ, एंड then आके हार जा रहा है। नो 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 नो। अगला है सेथ फ्रीकिन रॉलिंस। अबे सेथ फ्रीकिन रॉलिंस का इस लिस्ट में इतना नीचे रखने की जरूरत नहीं थी। I assume कि ये रैंकिंग वाइज नहीं है कि हाँ जो नाइन्थ पे है वो नाइन्थ बेस्ट कैरेक्टर है, तो उसको उसको शायद हम अवॉइड कर सकते हैं। बट सेथ फ्रीकिन रॉलिंस का एक चीज़ है कि there is no character for Seth Rollins जो कि वो सही से प्ले ना कर पाए, है ना। ये ये जो इस समय जोकर वाला कैरेक्टर ये सेथ रॉलिंस प्ले कर रहे हैं, I think कि अभी वो दोबारा से ट्रांजिशन ले रहे हैं वहाँ से, एंड हमें कोई नया कैरेक्टर देखने को मिल सकता है in the coming weeks because of this elimination chamber thing और जो बेबी फेस टर्न हो रहे हैं। And I am probably assuming कि जो Kevin Owens and Seth Rollins के बीच फ्यूड होगी उसमें Seth Rollins is going to be a good guy, तो उसके लिए क्या क्या कैरेक्टर होगा उस पर हमें देखना चाहिए। एंड हो सकता है कि वो कैरेक्टर जो है लाइक इसी कैरेक्टर से ही प्ले हो जाए, ज़रूरी नहीं कि उसके लिए प्रॉपर बेबी फेस टर्न कि हाँ मैं इस शहर में आ गया हूँ, ये शहर मेरे को बहुत अच्छा लगता है, यहाँ के डोनट्स मेरे को अच्छे लगते हैं, वो भी नहीं करना पड़ेगा। Seth Rollins can do that. और वो हमने भी रॉयल रंबल में भी देखा, सिर्फ द शील्ड का थीम सॉन्ग लगाया, द शील्ड की एंट्री कर दी और उनका काम बन गया, भाई सब बन गए बेबी फेस। तो यस, अगर मेरे को इसको रेट करना होगा I would say like nine out of ten definitely. अगला सुपरस्टार नंबर सिक्स पर, यस काफी लंबी जंप मारी और इस पर रखा है बॉबी लैशली। ओ मैन, लैशली का कैरेक्टर रखा है। एंड मैं आपको बताऊं कि जब ये कैरेक्टर धीरे धीरे उठना शुरू हुआ था ना, मेरे को लगा था कि ये नहीं जाएगा, लाइक इसका इसका प्राइस जो है उतना नहीं जाएगा जितना लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं। एंड वैसा इसलिए भी कि बॉबी लैशली उतना माइक पे बोलते भी नहीं है, और ऐसा हमने देखा जब ऐसे बॉडी बिल्डर टाइप सुपरस्टार्स आते हैं स्पेशली यंग जनरेशन में, तो वो उतना नहीं चल पाते। बट जिस तरह से एमवीपी के साथ रह के उनका उनकी जो ये आर्क क्रिएट हुई है और जो अलग ही अनडिस्ट्रक्टिबल मॉन्स्टर की तरह वो निकले, and now that he has defeated Brock Lesnar, भाई किसी भी तरीके से हराया हो हराया तो है, and now he is the WWE champion heading towards WrestleMania. I can say कि हाँ, बॉबी लैशली का कैरेक्टर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है इस समय। लाइक अगर आप न्यू न्यू फैन हो तो आप डेफिनेटली लैशली की तरफ इंक्लाइंड हो सकते हो, वेदर पॉजिटिव वे में या फिर नेगेटिव वे में कि हाँ भैया मैं इसको नफरत कर रहा हूँ, ये क्यों हरा रहा है मेरे फेवरेट सुपरस्टार को, या फिर वाइस वर्सा। <laughs> बट वो तो उनके कैरेक्टर पे डिपेंड करता है कि वो किसको पीट रहा है। लाइक uh, अगर brock lesnar को पीट रहा है तो आप brock lesnar के फैन हो तो आपको आप हेट करोगे लैशली को। For that reason I think Lashley के लिए मैं मैं सेवन आउट ऑफ टेन देना चाहूँगा, because in character के साथ दिक्कत ये होती है कि रेसलमेनिया टाइप के जब मैचेस आते हैं तब ये तब ये उतना मैसिव इम्पैक्ट क्रिएट नहीं कर पाते, जो कि हमने लास्ट ईयर भी देखा था। तो I really hope कि ये वाला मिथ इस बार टूट जाए। Okay, next is Sonya Deville. Oh, I am excited to see her in this list because हम लोग शार्लेट की बात करते हैं, बेकी की बात करते हैं, रोंडा, बेली, साशा, लाइक कितने अलग अलग फीमेल सुपरस्टार्स है, but just look at Sonya Deville, जो कि लाइक मैं कह सकता हूँ कि ये रिलीज हो सकती थी, ये ऐसा हो गया था इनके साथ, जो इनकी फैक्शन थी Sonya Deville, मैंडी रोज और एक और थी ना, कौन थी, अच्छा हाँ पेज थी ना, पेज तो चलो वो रिटायर हो गई, वो अलग है, एंड मैंडी रोज को एनएक्सटी में मिल गया मौका, बट Sonya Deville का मेरे को लगता था कि चलो इनका तो काम तमाम हो गया समर स्लैम के बाद। I didn't knew कि ऐसा कुछ कमबैक हो सकता है, बट जिस तरह से ये अथॉरिटी फिगर में आके कमबैक किया है, एंड वो समर स्लैम के मैच से भी आप पता लगा सकते हो that she can work in ring, और वो वो कर सकते हैं जब भी उनको मिलेगा मौका। और स्पेशली नेओमी की स्टोरी लाइन ने जो बूस्ट दिया है Sonya Deville के कैरेक्टर को, I feel like one of the best authority gimmick बन सकता है आने वाले टाइम में अगर ये ब्रेक ना हो। I really hope कि ये कैरेक्टर थोड़ा और लंबा चले। और अगर इसको मेरे को रेट करने की बात आएगी आएगी then I would say Eight out of ten definitely. अगला सुपरस्टार्स हैं rkbro. Okay, rkbro के लिए तो मतलब क्या कहना, मतलब मेरे पर्सनल फेवरेट्स में से एक है। क्यों? क्योंकि मेरे को अच्छा लगता है देखना, मतलब ऐसा नहीं है कि अरे ये, ये टेक्निक अच्छी लगती है, बट जस्ट पॉजिटिव वाइब्स जो इनकी तरफ से आती है। एंड एज अ फैन जो बचपन से रैंडी ऑर्टन को गुस्सैल और थूक निकालता हुआ देखता है, अगर वो ऐसे में देखता है तो उसको अंदर से लगता है कि हाँ यार जिंदगी में कुछ है अलग। <laughs> तो बस वही है, इसी, इसी वे में अगर मेरे को रखना हो कि rkbro को कितना परसेंट मैं दूंगा, then I would say six out of ten. मैं पॉइंट्स इसीलिए काट रहा हूँ बिकॉज मैं, मेरे को पता है कि ये बंदे आपस में लड़ने वाले हैं रेसलमेनिया से पहले, जो कि मैं पर्सनली नहीं चाहता। एजे स्टाइल्स एंड ओमोस के केस में ठीक है, हो गया, और मेरे को ऐसे उतनी दिक्कत भी नहीं है बिकॉज आई नो कि ओमोस अब कुछ तो कर रहे नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, रेसलमेनिया में उनको एक बैटल रॉयल जितवा देंगे। बट एनीवेज, अगला सुपरस्टार जो है, अगले दो सुपरस्टार्स को एक साथ चलो कंबाइन करते हैं, and they are Roman Reigns and the beast Brock Lesnar. एक टाइम हुआ करता था जब आर्टिकल्स पे नंबर वन एंड टू पे ये लोग रहते थे, लेकिन आर्टिकल का लिंक होता था कि, uh, worst gimmicks in WWE right now, Brock Lesnar because he is part timer, Roman Reigns because, because his character sucks. और आज का टाइम है दो हज़ार बाईस का जब brock lesnar और roman reigns best gimmicks के लिस्ट में टॉप टू पर है, and I would rate like Roman Reigns का तो ten on ten and Brock Lesnar का nine on ten personally speaking <laughs> because एक जो चीज़ मेरे को brock lesnar की अच्छी नहीं लगी वो था कि आप नंबर थर्टी पे क्यों आए। <laughs> आई मीन आप नंबर टेन पे, नंबर फाइव पे आते तो शायद ज़्यादा मज़ा आता, नंबर थर्टी तक क्यों वेट करवाया फिर हमें, मतलब फिर मेरे को ऐसा तो नहीं होता कि नंबर ट्वेंटी नाइन तक बोरियत ही हो रही होती, फिर हमें शुरू से एंटरटेनिंग चीज़ देखने को मिलती। बट ये, ये कंप्लेन रहेगी मेरी। <laughs> Otherwise I think Roman Reigns and Brock Lesnar definitely carrying the wrestling industry. अगर wrestling इस समय लाइक हेडलाइन पे भी है, that is because of these superstars. मतलब आप फैंस भले ही ट्विटर पे कितना भी लिख दे, अरे सीएम पंक के टाइम पे इतनी रेटिंग्स आती थी और आज roman reigns के टाइम पे देखो कितनी रेटिंग्स आ रही हैं। Are you really comparing times? उससे अच्छा अभी देख लेते हैं ना <laughs> कि सीएम पंक जहाँ पे वहाँ पे कितनी रेटिंग आ रही है और roman reigns जहाँ वहाँ कितनी रेटिंग आ रही है। मेरे को तो एज सच व्यूअरशिप में उतना खास मज़ा आता भी नहीं है, बट कभी-कभी जब मज़ा आता है जब ए डब्ल्यू की व्यूअरशिप कम होती है और उनके फैंस जो है लिखने लग जाते हैं कि एक्चुअली में ये व्यूअरशिप इसीलिए कम है बिकॉज, बिकॉज एक जगह पे ना वो लेब्रॉन जेम्स जो है बास्केटबॉल खेल रहा था, सब लोग उसे देख रहे थे इसीलिए। <laughs> एनीवेज, कमेंट्स में लिखकर बताना अपने thoughts on these best gimmicks, या फिर आप कमेंट्स में लिखकर बताओ कि अपना फेवरेट gimmick इस समय wwe में कौन सा है जो कि आपको अलग ही भा रहा है। कमेंट्स में लिखकर बताओ। और अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। डोंट वरी, वो AEW से भी हो सकता है gimmick.
Wrestling फैंस को पास बुलाया, मीठे शब्दों से सबका दिल था चुराया, अपने नाम का सच टर्म था बनाया, दो लाख का इसने परिवार था जुटाया। पर समय की मार है ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आरकेओ था लगाया, फ्राइडेज को इसने आरकेओ था लगाया।